तो welcome है दोस्तों, कल से 22 तारीख से जिनका भी एग्जाम है aec paper Hindi Vinoba Bhave university, उन सभी के लिए यह पेपर इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि अगर आप इतना क्वेश्चन बना लेंगे तो आपके एग्जाम में सभी क्वेश्चन लगभग लगभग यहीं से टच करेंगे। ठीक है, चलिए देखते हैं किस किस टाइप के यहाँ पे क्वेश्चन बनाया गया है मॉडल पेपर के रूप में aec hindi. ठीक है, और आने वाले फ्यूचर में यानी कि जब 2025-26 रहेगा तब भी आपको यह पेपर काम देगा, अगर आपका सब्जेक्ट aec hindi रहेगा विनोबा भावे university के अंतर्गत तो। ठीक है, देखते हैं, फुल मार्क्स रहेगा 50 और क्वालिफाई करने के लिए आपको लाना होगा 20 नंबर। टाइमिंग रहेगा 2 घंटे। ठीक है, यहाँ पे आपके 1 मार्क्स वाले 5 क्वेश्चन आएंगे और बाकी सभी आपके सब्जेक्टिव होंगे जिसका आंसर आपको रिटर्न करना होगा। तो पहला है 1 मार्क्स वाला क्वेश्चन कि लेखन कितने प्रकार के होते हैं। ठीक है, लेखन कितने प्रकार के होते हैं, राइट आंसर हो जाएगा 4 प्रकार के। लेखन जो है हमारा 4 प्रकार का होता है। नेक्स्ट है हमारा, अखबारों में समाचार लिखने वाला क्या कहलाता है। तो जो व्यक्ति अखबारों में समाचार लिखता है उसको बोलते हैं पत्रकार। ठीक है, इंग्लिश में बोलते हैं रिपोर्टर। दैनिक भास्कर यार हमको बुला रहा था कि आइए आप, आ, सैलरी भी दे रहा था 25,000, तो हम बोले कि नहीं अभी मेरा मास्टर कंप्लीट नहीं हुआ है, जैसे ही मेरा पीजी कंप्लीट होता है ज़रा सर मैं क्या अच्छा है यार। ठीक है, तो आप लोग को भी अपॉर्चुनिटी मिल सकता है अगर आप अच्छे करेंगे किसी फील्ड में तो। ठीक है, 3 नंबर है, वह व्यक्ति जो समाचार पत्रों की लिखित जानकारी की जांच करता है, ठीक है, उसे क्या कहते हैं। मान लीजिए आपने कोई समाचार दे दिया कि रांची में ना कल ना बॉम्ब अटैक होगा, अब बोलेगा अरे यार तुम इतना प्रूफ के साथ कैसे बोल रहा है, तो वो जांच करेगा, उसको बोलते हैं संपादक। ठीक है, इंग्लिश में बोलते हैं एडिटर, संपादक। नेक्स्ट है हमारा 4 नंबर कि दो या दो से अधिक लोगों के बीच होने वाले वार्तालाप को क्या कहा जाता है। तो दोस्तों दो या दो से अधिक लोगों के बीच होने वाले वार्तालाप को संवाद कहा जाता है। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा, भारत की राजभाषा क्या है। तो भारत की कोई भी राष्ट्रभाषा नहीं है, राजभाषा है और वह है हिंदी। ठीक है, भारत के 9 राज्यों में राजभाषा हिंदी है, राज्य की भाषा, और एक केंद्र शासित प्रदेश न्यू दिल्ली, वहाँ की राजकीय भाषा हिंदी है। ठीक है, कुल मिला के 10। नेक्स्ट है हमारा, हिंदी को भारत की राजभाषा संविधान के किस अनुच्छेद के तहत रखा गया है। तो दोस्तों संविधान के अनुच्छेद 343 के तहत हिंदी को भारत की राजभाषा का दर्जा दिया गया है। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा, भारत में राष्ट्रीय हिंदी दिवस कब मनाया जाता है। तो 14 सितंबर को प्रत्येक वर्ष राष्ट्रीय हिंदी दिवस मनाया जाता है, क्योंकि इसी दिन संविधान में राजभाषा का दर्जा दिया गया था हिंदी को। अब लघु उत्तरीय प्रश्न देख लेते हैं। वैसे तो आपके एग्जाम में आने की संभावना कम है, फिर भी अगर आ जाता है तो आपको इस टाइप से देखने को मिलेंगे। पहला है, संवाद लेखन से आप क्या समझते हैं। नेक्स्ट है, प्रयोजन मूलक हिंदी का सामान्य परिचय दीजिए। अगला है हमारा, कौशल लेखन का अर्थ स्पष्ट करें और इसकी विशेषताओं को लिखें। ठीक है, 11 नंबर क्वेश्चन है, ज्ञापन से आप क्या समझते हैं।
ठीक है। और बारह नंबर क्वेश्चन है, अनुवाद क्या है, इसका महत्व को लिखें। इतना क्वेश्चन कर लीजिएगा, ठीक है। कई गो है टोटल, चार क्वेश्चन है, सॉरी पाँच, पाँच क्वेश्चन है आपके। नेक्स्ट है, आगे देख लेते हैं तो लॉन्ग आंसर टाइप के क्वेश्चन, यानी कि दीर्घ उत्तरीय प्रश्न। इसमें हमारा पहला क्वेश्चन है, कौशल लेखन का अर्थ विशेषता एवं सॉरी कौशल लेखन का अर्थ विशेषता महत्व एवं प्रकारों को बताइए। यहाँ पे टाइपिंग में गलती हुआ है क्योंकि यहाँ पे हमें कॉमा देना पड़ता, अर्थ विशेषता और महत्व, ठीक है। मैं पहले ही बता देता हूँ ताकि आप लोग को कोई मिस्टेक ना रहे, माइंड में कन्फ्यूजन। आगे देख लेते हैं। नेक्स्ट है हमारा, मीडिया लेखन से आप क्या समझते हैं, इसके विभिन्न प्रकार और विशेषताओं को बताइए, ठीक है। मीडिया लेखन क्या है, इसके कितने प्रकार होते हैं, इस टाइप से आपको बताना है। एक होता है प्रिंट मीडिया, ठीक है, एक होता है हमारा का मतलब मीडिया दो प्रकार का होता है, ठीक है। संचार में एक बिना प्रिंट का ऑनलाइन, ठीक है। एक होता है प्रिंट जिसमें आपका पेपर वगैरह आ जाता है, एक न्यूज़ चैनल वगैरह आता है, ठीक है, रेडियो वगैरह आता है। नेक्स्ट है हमारा मीडिया लेखन से आप क्या समझते हैं, इसके विभिन्न प्रकार और विशेषताओं को बताइए, ठीक है, ये हो गया। नेक्स्ट है हमारा संपादक या लेखन क्या है, ठीक है, संपादक या लेखन क्या है, एक मिनट, या संपादक या लेखन होगा, टाइपिंग मिस्टेक हुआ है। संपादक या लेखन क्या है, इसकी प्रक्रिया तथा महत्व को लिखें, ठीक है। आगे देख लेते हैं तो नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, बायोडाटा तैयार करें, अपना जीवन वृत्त तैयार करें, ठीक है। बायोडाटा बोलिए चाहे जीवन वृत्त बोलिए। जब आप लोग शादी के लिए कहीं पे डालेंगे रिज्यूम, आज नहीं, आज सब चार साल बाद पाँच साल बाद जब आप लोग शादी के लिए आइएगा रिश्ता, ठीक है, और गर्ल्स का तो आना भी शुरू हो गया होगा, तो आप लोग को बोलेगा कि बायोडाटा दीजिए, ठीक है। बायोडाटा बहुत कॉमन फॉर्म होता है। देखिए मैं केवल आपको किताबी ज्ञान नहीं, लाइफ का भी ज्ञान देने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है। बायोडाटा सबसे कॉमन फॉर्म है, सबसे छोटा फॉर्मेट जिससे आप अपनी जानकारी लोगों को देते हैं। इससे थोड़ा सा अच्छा हो गया रिज्यूम, ठीक है। और इससे भी बड़ा, मतलब जो सबसे डिटेल में होता है, एकदम एक एक पॉइंट लिखा होता है, उसको बोलते हैं सीवी, कैरिकुलम विटा, ठीक है। तो अगर रिश्तेदार मांगे कोई तो रिज्यूम भेजिए, बायोडाटा बहुत पुराना हो गया, ठीक है। ऐसे बायोडाटा भी लिखना सीख लीजिए, रिज्यूम भी लिखना सीख लीजिए और सीवी भी लिखना सीख लीजिए, ठीक है। सीवी का फुल फॉर्म होता है कैरिकुलम विटा, और जनरली सीवी का प्रयोग जो है हम लोग जॉब वगैरह के लिए करते हैं। तो ये हो गया बायोडाटा तैयार करें या अपना जीवन वृत्त तैयार करें। अगला है टिप्पणी क्या है, उदाहरण सहित लिखिए। टिप्पणी मतलब होता है इंग्लिश में कमेंट, ठीक है। तो किसी भी व्यक्ति के कथन को सत्य असत्य, ठीक है, अच्छाई बुराई निकालना, यही टिप्पणी होता है। आपको डिटेल में पढ़ना होगा। अरे यार कितना हिल रहा है। नेक्स्ट है प्रतिवेदन क्या है, यह कैसे लिखा जाता है और इसका उद्देश्य क्या है, ठीक है। और अंतिम क्वेश्चन है हमारा, संक्षेपण तथा पल्लवन का अर्थ स्पष्ट करें और इन दोनों में अंतर क्या होता है इसको भी बताना है। ठीक है, तो बेस्ट ऑफ लक है दोस्तों मेरी ओर से आप सभी को। जितना भी क्वेश्चन दिया है उन सभी को कर लीजिएगा और ज़्यादा बेटर रहेगा कि आप इसका आंसर या तो अपने गेस पेपर से करें या फिर बुक से, या फिर दोनों नहीं है उस कंडीशन में आप गूगल को निकालिए, सबसे बेस्ट है मेरे लिए तो। ठीक है, गूगल निकालिए, वहाँ से जितने भी क्वेश्चन हैं सब सॉल्व कर लीजिए। डेफिनेटली आपके यहाँ से क्वेश्चन भिड़ेंगे और जब क्वेश्चन भिड़ जाए तो एग्जाम से बाहर निकलिएगा और प्लीज़ मुझे इस नंबर पे अपना क्वेश्चन पेपर सेंड कर दीजिएगा, नवासी छियासी साठ पचहत्तर इकतालीस। ठीक है दोस्तों, एग्जाम से निकल के अपना क्वेश्चन पेपर सेंड कर दीजिएगा। इससे क्या होगा कि आपके जो नेक्स्ट डे पे एग्जाम होगा उन सभी की हेल्प हो जाएगी, साथ ही आने वाले जो फ्यूचर में कैंडिडेट रहेंगे उन सभी की भी हेल्प होगी। आखिर मदद करेंगे तभी हमारा समाज आगे बढ़ता है। ठीक है, अकेले आदमी क्या करेगा। चलिए, सबका साथ सबका विकास। और हमारा राज्य झारखंड वैसे भी एजुकेशन और इन सब के मामले में काफ़ी ज़्यादा पीछे है। ठीक है, थैंक यू, बाय, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। और अगर आपको वैकेंसी रिलेटेड भी इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप हमारे सागर शाह वाले चैनल पे आ सकते हैं। क्वेश्चन पेपर सेंड कर दीजिएगा, रिक्वेस्ट है। Bye bye, take care, all the best.